Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं वर्कशीट नंबर फोर, मैथ की है बेटा आपकी और 7th class के लिए, ठीक है, उनतीस तारीख की है, जिसमें बेटा हम पढ़ रहे थे रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे। आज हम पढ़ रहे थे डाटा के बारे में, तो उसी में बेटा हम आज कंटिन्यू करेंगे। आज हम कैसे वै-, जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं किसी भी बार ग्राफ के थ्रू, ठीक है। तो today we will learn how to represent data in pictorial form like bar graph और पिक्टोर-, पिक्टोग्राफ एक्सेट्रा, ठीक है। तो चलिए बेटा कैसे करते हैं, यहाँ पर एक आपको बो-, बोला गया है कि class teacher mister R K Jain of the class seventh find that the number of students who completed the worksheet in each day of week. तो यहाँ पर जो क्लास टीचर हैं mister R K Jain class seventh के, उन्होंने क्या पाया कि जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो कंप्लीट कर रहे हैं वर्कशीट ईच डे, एक सप्ताह के अंदर कितने कर रहे हैं, उन्होंने उसको क्या किया, कंपाइल कर लिया इस तरीके से टेबल के फॉर्मेट में। मतलब कि डेज लिख लिए, मंडे को इतनों ने किया, ट्यूसडे को इतने बच्चों ने किया, वेडनेसडे को इतनों ने, इस तरीके से सभी उसके लिख लिए वीक के डेज के। He wants to make a bar graph. अब वो इस डाटा का क्या बनाना चाहते हैं, बार ग्राफ बनाना चाहते हैं। तो उसके लिए बेटा उनको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, उनको रखना पड़ेगा इन बातों का ध्यान, जो कि क्या है, steps for making bar graph. सबसे पहले कलेक्ट your data, तो कर लिया उन्होंने। फिर draw X axis and Y axis. अब उनको ड्रॉ करना है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का मतलब क्या है, इस तरीके से ये क्या है बेटा, एक्स एक्सिस, ठीक है, और ये क्या है, वाई एक्सिस। तो इस तरीके से उनको ये ड्रॉ कर लेनी है, ये जीरो है। अब label the X axis here name of days, ठीक है। तो जो एक्स एक्सिस है बेटा ये, इसको इन्होंने क्या बोलना है, नेम ऑफ द डेज, तो यहाँ पर डेज दे देंगे, ठीक है, तो डेज हो गई ये। फिर label the Y axis with suitable scale, here we take one centimetre equal to ten unit. अब वाई एक्सिस पर उन्होंने क्या लेना है, स्टूडेंट्स को लेना है, तो वो क्या लिखेंगे इधर, देखो नीचे देखो यहाँ डा-, डायग्राम में, यहाँ पर क्या बना लिया बेटा, ये क्या है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अब यहाँ पर डेज लिख लिए, ठीक है। इसी तरीके से इधर क्या लिख लिए, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिख लिया। यही दो चीज़ तो है टेबल के अंदर। अब बोला गया है हमें इसका स्केल भी लिखना है, ठीक है। तो स्केल क्या है बेटा, इस तरीके से लिखना है, इसको ध्यान से देख लो क्योंकि क्वेश्चंस आएंगे तो आपको लिखना है। तो पहले स्केल, स्केल क्या है, अलोंग वाई एक्सिस क्या है, वन सेंटीमीटर बराबर है टेन स्टूडेंट्स के। क्यों? क्योंकि देखो बेटा जो ये लाइन दिख रही है ना आपको, ये वाली, ये कितने के बराबर है, टेन के बराबर है। तो ये वन सेंटीमीटर की होती है। ग्राफ में अगर देखोगे आप तो ये आपको ग्राफ का फॉर्मेट दिखाया गया है, जिसमें ये जो कॉलम होता है फर्स्ट वाला, ये किसका है, वन सेंटीमीटर, और वन सेंटीमीटर किसके बराबर है, टेन स्टूडेंट्स के। तो यही लिखा है यहाँ पर। अगर आप यहाँ पर पाँच लिख रहे हो तो आप यहाँ लिखोगे पाँच स्टूडेंट, अगर आप यहाँ पर बीस लिख रहे हो तो आप यहाँ बीस स्टूडेंट लिखोगे, ठीक है।
या जो भी लिख रहे हो आप यहाँ पर वैल्यू वो आपको यहाँ लिखनी है, ठीक है। तो ये हो गया बेटा। अब उसके बाद अब आपको क्या करना है, ये इनको बोलते हैं बार, जो ये बनी हुई है ये आपको बनानी है। कैसे, अब जो देखो मंडे को कितने स्टूडेंट्स ने डेट वो दिया था, वर्कशीट को कंप्लीट करके वो रिवर्ट किया था, तो कितनों ने किया था बेटा, उन्होंने मतलब कि उन्होंने किया था चौंतीस ने, ठीक है। लो तुम इसमें देख लो, तो थर्टी फोर ने किया था ना, ये रहा, और ट्यूसडे को ट्वेंटी एट ने, फोर्टी फाइव, फिर इस तरीके से है। तो देखो बेटा थर्टी फोर ने जो किया था, तो अब यहाँ पर देखो आपको कुछ दिखाई दे रही है ये छोटी छोटी लाइन, ये क्या है बेटा, ये ग्राफ के अंदर भी होती हैं, आप देखना। तो ये तो जीरो की हो गई और ये टेन की हो गई, तो अब ये कितने की होगी बेटा, तो आप यहाँ से देखो जो आपने कहा था वन सेंटीमीटर क्या है, टेन स्टूडेंट के है, तो इसका मतलब क्या है, वन स्टूडेंट कितने के बराबर हो गया, वन बाई टेन के बराबर हो गया, ठीक है। तो और दो स्टूडेंट को करोगे तो कितने के हो गए, पाँच के बराबर। चलो छोड़ो, ये बड़ी क्लासेस में सीखते हो बेटा आप, इससे नहीं, आप नॉर्मल सीखो, लाइन के थ्रू ही सीखो, वो बड़ी क्लासेस में सीखना आप। तो यहाँ पर देखो ये जो होगी बेटा, ये दो होगी, फिर ये चार होगी, फिर ये छः, मतलब एक एक लाइन दो दो बच्चों को रिप्रेजेंट कर रही है। और ये कितने की हो गई, आठ की, ठीक है। और ये फिर देखो दस की है ही, फिर बारह, चौदह, सोलह, अठारह और ये बीस, इस तरीके से हमारी चलती जाएंगी काउंटिंग, ठीक है, ऊपर तक। ये हो गई, समझ आ गया। अब आपको क्या बताया गया है कि जो मंडे थे बेटा, मंडे को कितने बच्चों ने दिया था, मंडे को दिया था थर्टी फोर स्टूडेंट्स ने। अब बेटो देखो यहाँ पर क्या है, थर्टी फोर बोला गया, तो कैसे बताओगे, कैसे मार्क करोगे, तो ये कितना है, थर्टी है, इससे ऊपर लाइन अभी कितनी होगी, दो ऊपर वाली, इससे दो ज़्यादा होगी तो ये कितनी होगी, थर्टी टू हो गई। इससे ऊपर वाली बेटा कितनी होगी, थर्टी फोर हो गई। तो यही लाइन हमें मार्क करनी है और इस तरीके से आपको फिर इसको लगा देना है। और इनके बीच में गैप बराबर होना चाहिए सबके। आप ये स्केल से कर सकते हो, वन वन सेंटीमीटर का कॉलम बना सकते हो। स्केल में होते हैं ना एक से पंद्रह तक, ऐसे होते हैं ना स्केल में पंद्रह तक, तो आप एक एक कॉलम ले लोगे, एक कॉलम एक को छोड़ के फिर दूसरे कॉलम में ट्यूसडे, फिर एक कॉलम छोड़ के फिर वेडनेसडे, इस तरीके से, ठीक है। अब देखो बेटा ट्यूसडे को कितने थे, ट्वेंटी एट, तो ये कितना है, थर्टी है, थर्टी है तो थर्टी के नीचे वाली लाइन दो कम होगी तो यही ट्वेंटी एट हो गई। तो बस हमने ये लाइन मार्क की और इस तरीके से हमने लगा दिया। ऐसे सारे बार ग्राफ आपको बनाते जाना है और उसी के अकॉर्डिंग जितनी वैल्यू दी गई है वो लाइन मार्क करो और फिर नीचे की तरफ मिला दो, ठीक है। ये ऊपर की देखो, अब ये फोर्टी एट थी तो फोर्टी एट से मतलब कि ये पचास वाली लाइन है, लेकिन फोर्टी एट थी तो इससे पचास से कम वाली ये होगी, ठीक है। फिर थर्टी एट वाली या थर्टी नाइन ये, ये वाली होगी, ठीक है। इस तरीके से आपको बनाना है। अब उसके बाद बेटा आपको क्वेश्चंस करने हैं कुछ, चलिए देखते हैं बेटा कैसे करते हैं।
अब देखो बेटा फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है आपका कि following data gives total marks out of fifty, ठीक है। तो फॉलोइंग जो नीचे दिया गया है डाटा ये क्या बता रहा है कि आउट ऑफ फिफ्टी, पचास में से जो मार्क्स ऑब्टेन किए गए हैं सिक्स चिल्ड्रन के द्वारा ऑफ ए पर्टिकुलर क्लास के, ठीक है। तो represent the data on a bar graph. अब आपको ये डाटा बार ग्राफ पर रिप्रेजेंट करना है, तो आप कैसे करोगे बेटा? तो आपको क्या करना है, इस तरीके से सबसे पहले ये बनाना है, ठीक है। क्या बनाना है, एक्स एक्सिस ये वाला हो गया आपका, और ये वाला क्या हो गया, वाई एक्सिस, ठीक है, ओके। अब क्या करना है, ये हमारा जीरो है। अब यहाँ पर आपको एक पैमाना लिखना है। वो पैमाना कैसे लिखोगे, पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आपने इस लाइन पर कितने नंबर लिए हैं और क्या लिया है यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिया है। तो यहाँ पर हम क्या लेंगे बेटा, नेम ऑफ दी स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पर हमने लिए नेम ऑफ स्टूडेंट यानी कि A B C D E, okay. और इधर हमने क्या लिए, मार्क्स, ठीक है, हमने इधर मार्क्स लिए। अब बेटा ये देखो, ये हमने ले लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर पाँच लिया है, यहाँ दस, यहाँ पंद्रह, यहाँ बीस, इस तरीके से डिवाइड कर लिया। पाँच पाँच के अंतराल पर हमने यहाँ पर लिख लिए सारे अंक, पाँच फिर दस फिर पंद्रह फिर बीस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो ये हमारा ग्राफ का वन सेंटीमीटर का बॉक्स होता है तो ये कितने के बराबर हो गई, तो आप यहाँ पर लिख दोगे उसको। जो आपका स्केल है वो आपने कितना लिया है, स्केल आपने लिया है वाई एक्सिस पर, आप यहाँ पर लिखोगे ऑन वाई एक्सिस, ठीक है। इस तरीके से बड़ा बड़ा लिख रही हूँ, आप छोटा लिख लेना कॉर्नर में। ऑन वाई एक्सिस क्या है, वन सेंटीमीटर है फाइव स्टूडेंट्स, ठीक है। आप पूरा लिख लेना, फाइव स्टूडेंट्स के बराबर है, ओके। अब यहाँ पर क्या करोगे बेटा, अब आपको जो डाटा दिया गया वो आपको यहाँ पर प्रेजेंट करना है। तो ए के कितने बोले गए थे, ए के मार्क्स पच्चीस हैं, तो बेटा पच्चीस मार्क्स लगाओ यहाँ पर। कैसे, पच्चीस कहाँ पर है, यहाँ है, तो इसके सीध में ये हमने लाइन खींच ली और यहाँ पर ये ऐसे मिला दी। तो ए के देखो कितने, ये बार ग्राफ जो है ये बता रहा है पच्चीस हैं। अब बी के बेटा कितने हैं, बी के छत्तीस थे, तो देखो ये तो पैंतीस है, यानी कि पैंतीस से ज़्यादा होंगे कुछ, तो मान लो यहाँ कहीं होंगे, तो हमने यहाँ पर एक लाइन खींच ली, ओके। चाहो तो आप इनको अपने ग्राफ के ऊपर बनाओगे तो और ज़्यादा अच्छे से बनेंगे। तो ये बी हो गया। अब सी के मार्क्स कितने थे बेटा, जो सी के मार्क्स थे वो बयालीस थे, तो देखो बयालीस कहाँ होगा, चालीस तो ये रहा, तो यहाँ कहीं बयालीस होगा ऊपर इससे, तो हम इससे ऊपर ले गए, तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा बयालीस हो गया, ठीक है। इस तरीके से अब डी के कितने थे बेटा, डी के थे उनतीस, तो उनतीस कितने होंगे बेटा, तीस से कम होंगे, तो तीस वाली लाइन ये थी, तो इससे कुछ कम होंगे, तो हमने इससे कुछ कम यहाँ पर एक लाइन खींच दी, ठीक है। <coughs> और आपको क्या करना है बेटा, ये बीच में गैप छोड़ना है इनके, ठीक है, ताकि ये अलग से दिख सके। ये बीच बीच में वन वन सेंटीमीटर का गैप छोड़ देना, फिर और दो इन सब के बीच में ना डिस्टेंस बराबर हो, आप यहाँ पे स्केल रखना है इसे, और उस पर वन टू थ्री इस तरीके से होते हैं ना, तो वो डॉट लगा लेना, और ये वन टू मत लिखना बस यहाँ, और उस तरीके से फिर इनके बीच में ये ये वाला छोड़ के फिर यहाँ पर ग्राफ खींचते चले जाना, इस तरीके से आप ये पूरा दर्शा देना, ठीक है। अब बेटा सेकंड क्वेश्चन क्या है कि 200 students of 6th and 7th class were asked to name their favorite color so as to decide upon what should be color of their school building। तो जो बेटा 200 से ज़्यादा स्टूडेंट थे सिक्स और सेवन्थ क्लासेस के, उनसे पूछा गया कि उनका फेवरेट कलर कौन सा है, ताकि ये डिसाइड किया जा सके कि जो उनकी स्कूल बिल्डिंग है उनका कलर कैसा हो। तो the result are shown on the the result are shown the following table. तो ये रिजल्ट यहाँ पर दिखाया गया, represent the given data on the bar graph. फिर आपको रिप्रेजेंट करना है इसको बार ग्राफ पर। तो क्या बताया बेटा, कलर्स बताइए, red, brown, blue, black, pink, और नंबर ऑफ स्टूडेंट ये हैं, ठीक है जी। रेड को बोला है फोर्टी थ्री ने, ब्राउन को बोला है फिफ्टी फाइव ने, ब्लू को नाइनटीन ने और ब्लैक को फोर्टी नाइन, इस तरीके से है। तो कैसे दर्शाओगे बेटा? अब बेटा देखो यहाँ पर आप क्या करोगे, सबसे पहले ये लाइन बनाओगे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है, बना ली। उसके बाद आपको यहाँ पर एक स्केल भी लिखना होता है, वो कब लिखोगे, पहले आपको ये पता हो कि आप वाई एक्स पर क्या ले रहे हो और यहाँ पर क्या ले रहे हो। तो बेटा आप यहाँ पर क्या ले रहे हो, कलर्स ले रहे हो इस साइड पर, ठीक है, क्योंकि कलर्स की बार बनानी और कितने बच्चों ने बना बताई है कितने कितने कलर के लिए, वो इधर, यानी कि नंबर ऑफ स्टूडेंट आपने इधर लिख दिए। अब आपने ये क्या किया बेटा, पाँच दस पंद्रह इस तरीके के अंतराल पर ले लिए, तो आपका जो स्केल होगा वो क्या होगा, आप क्या लिखोगे स्केल को बेटा, आप स्केल को लिखोगे ऑन, ठीक है, आप लिखोगे ऑन वाई एक्सिस, ठीक है, ये सही से लिख लेना, ये लिखा नहीं जा रहा, ठीक है। तो वाई एक्सिस पर क्या होगा, वन सेंटीमीटर किसके बराबर है, फाइव स्टूडेंट्स के, ठीक है। तो ये लिख लेना आप, एक कॉर्नर में लिखना है आपको इधर, ये हो गया। अब उसके बाद आपको रेड कलर कितने बच्चों ने बोला था वो लिखोगे, तो रेड बोला था बेटा फोर्टी थ्री ने, तो फोर्टी फाइव तो ये रहा और फोर्टी ये रहा, तो इसके बीच में कहीं होगा तो ये रहा फोर्टी थ्री। इस तरीके से अंदाजे से आपको लगाना, नहीं तो आप ग्राफ पर बना लेना। फिर ब्राउन कलर को कितने ने बोला बेटा, फिफ्टी फाइव ने, तो आप यहाँ पर करोगे तो ये आपने फिफ्टी फाइव का ग्राफ बना दिया, ओके। उसके बाद जो ब्लू कलर है बेटा, ब्लू कितने ने बोला, नाइनटीन ने, तो ये नाइनटीन का बना दिया आपने, ठीक है। ऐसे ही फिर आपको जो ब्लैक कलर है वो कितनों ने बोला है, फोर्टी नाइन ने बोला है, तो पचास से कुछ कम है उसका बना दोगे। उसके बाद जो पिंक कलर है वो कितनों ने बोला है, पिंक बोला है थर्टी फोर ने, तो आप यहाँ इससे थर्टी फाइव से कुछ कम है उस पर बना दोगे, ठीक है। ये एक्स एक्सिस पर इस तरीके से आप दर्शा दोगे, ये आपका बार ग्राफ। तो ऐसे बनाना, आप अच्छे से देख लो, फिर भी कोई डाउट रह जाए तो बेटा मेरे से पूछ लेना। ये था आपका आज का वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी। और अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.